आग्रा के सरवाधिक लोग प्रिया चैनल सी न्यूज के आप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ बैल आइकन को प्रेस करना ना भूलें पारसल का सामान चोरी करते दो ययूपकों को आर्पियफने पकडा है दोने घिवाख आग्राकेंट रेलवे स्टेशन के प्लेटफारम से बुक किया पारसल चोरी कर ले जा रहे थे आगरा केंट रेलवे इस्टेशन से पार्सल का समान चोरी कर ले जाते दो युपकों को आरपी अपने गिरफतार किया है मौसीन और आरिफ को गिरफतार किया है मुहम्मद मौसीन और आरिफ आगरा केंट रेलवे इस्टेशन के नहीं दीख थाना सागन सुनाय ख्वाजा ख्वासपरा के रहने वाले हैं। दौनों जूते का कार्टून चोरी कर ले जा रहे थे। इसका नाम आरिफ कुत्र अंसार खान था उसने बताया कि यह मैंने पार्सल पैकेज जो प्रेट्वान नमर 6 है उसका दिल्ली साइड का एंड जहां पार्सल ओफिस है उस तरफ से चुराया है और जो दूसरा वेक्ति इसके साथ खड़ा था वो उसको बेच रह था इसका नाम मुहम्मद मौसीन था उसमें जब बंडल को खुलवाया गया उनके सामने तो उसमें 40 जोडी जूता मिला जो कि उन्होंने चोरी से और यहां से पेड़ फार्ट उठाया था भारी मात्रा में पारसल घर के पास पेड़ फारम पर बुक किया हुआ या फिर ट्रेन से आया हुआ सामान रखा रहता है जिस पारसल को चोरी कर ले जा रहे थे उसमें जूते थे आर पिअप इस बात का भी पता लगाने में जूती है दोनों युबक क्या पूर में भी ऐस की गई इन से लेकिन पहले का कोई ऐसा मामला संग्यान में नहीं ना तो कोई चोरी रिपोर्ट इस प्रकार की और ना हमारे संग्यान को ऐसा मामला था इनके खिलाब मुकदमा 3RPPF के अंतरगर्त कायम किया गया है अभी इनको थोड़े दिर में में स्पेस किया जाएगा ज जिससे आसानी से गिना नहीं आ सकता जिस तरीके से यह युवक पारसल का समान चोरी कर ले जाते पकड़े गया है उससे यह भी आसंग का जायर की जारी है कि दोनों युवक पूर में भी ऐसी वारदातों को अंजाम दे चुके होंगे आगरा केंट रेलवे इस्टेजन से पारसल चोरी करते समय दो लड़कों को पकड़ा गया ऐसा बताये गया है कि दोनों लड़के रेलवे के दौरा बुक कराए गए पारसल को चोरी कर ले जा रहे थे आरपी अप गस्त कर रही थी उसी दौरान दोनों लड़कों पर इस तरह की वारदात को अन्जाम देने में लगे हुए थे अपने साथ एकवाल के साथ राकिश कनोजिया सी नियूस आगर